दोस्तों, व्रत वगैरह में साबूदाने की खीर तो हम सभी बनाते हैं, लेकिन आज मैं जो तरीका आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ना, इस तरीके से अगर आप साबूदाने की खीर बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेगी, बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनेगी और खीर के अंदर sabudana एकदम खिला खिला रहेगा। Recipe थोड़ी सी अलग है, इसलिए पूरी देखिएगा वीडियो को, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करें। उससे पहले स्वागत है आपका मेरे चैनल REALCOOKING में, और देखते हैं कि इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो सबसे पहले तो sabudana ही चाहिए। तो ये देखिए, sabudana मैंने एक घंटे पहले भिगो करके रखा था, तो एक घंटे के लिए आप साबूदाने को भिगो दीजिएगा। ये देखिए टूट रहा है, बस ऐसा होना चाहिए। तो पानी साबूदाने में इतना ही डालिएगा कि sabudana भीग जाए। दूसरी तरफ दूसरा ज़रूरी स्टेप, दूध आपको गर्म किया हुआ लेना है, ठंडा नहीं लेना है। और अब हम रख देते हैं गैस पर पैन और इसमें डाल देते हैं दो तीन चम्मच घी। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये बारीक कटे हुए काजू, बादाम और पिस्ता। ड्राई फ्रूट आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी ले लीजिएगा। तो थोड़ा सा हम इन्हें भून लेते हैं, टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा इससे। आ, लेकिन अगर आप बिना भुने डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। तो अब इन्हें हम निकाल लेते हैं। और इसके बाद में ये जो बचा हुआ घी है ना, इसमें हमें क्या करना है, ये जो sabudana हमने भिगो करके रखा है ना, ये डालना है। और उसके बाद उस साबूदाने को हमें भूनना है। तो ड्राई फ्रूट मैंने निकाल लिए हैं और अब ये sabudana मैं इसमें डाल देती हूँ। वैसे तो जो एक्स्ट्रा पानी था वो मैंने निकाल दिया था, लेकिन अगर थोड़ा बहुत पानी रह जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ये sabudana इस घी में डाल दीजिएगा। और अब हमें क्या करना है, इस साबूदाने को थोड़ा सा भूनना है, इस तरह से चलाते हुए लो फ्लेम पर। और एक दो मिनट में ही आप देखेंगे कि ये जो sabudana है ना, ये ट्रांसपेरेंट हो गया है। ये देखिए, बस इस तरह से कंटिन्यू चलाते रहिए और भून लीजिए एक दो मिनट के लिए। देखिए हल्का हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने लगा है, तो थोड़ा सा और भून लेते हैं। ये भून चुका है, इसे अब हम रख देते हैं साइड में। और दूध हमने जो पहले से गर्म करके रखा था उसे हम वापस गैस पे चढ़ा देते हैं। और ये देखिए एक उबाल आने देते हैं और उसके बाद में ये sabudana हम इसमें डाल देते हैं। थोड़ा सा घी एक्स्ट्रा था वो भी मैंने इसमें डाल दिया है, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और इसके बाद हम इसे इस तरह से चलाएंगे। तो sabudana डालने के तुरंत बाद आप इसे इस तरह से चलाइएगा और दो तीन मिनट के बाद में आप देखेंगे कि sabudana दूध में ऊपर तैरने लगा है। तो दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये देखिए sabudana दूध में ऊपर आ गया। तो बस इसी समय पर हम इसमें डाल देंगे ये जो ड्राई फ्रूट हमने भून करके रखे थे। तो ये जो ड्राई फ्रूट है ये दूध के साथ में पकेंगे तो ये भी बहुत बढ़िया टेस्ट देंगे।
और अब हम इसे करीब चार पाँच मिनट के लिए पकने देते हैं, जिससे दूध थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए और इसमें मावे का जैसा टेस्ट आए। तो चार पाँच मिनट हो चुके हैं और ये देखिए कितनी बढ़िया मलाई आई है दूध पर। इससे इस खीर में एकदम रबड़ी के जैसा टेस्ट आएगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए ना तो इसे फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और इसी तरह की आसान और टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पर ज़रूर सेट कर लीजिएगा। सात आठ मिनट के बाद में मैंने इसमें चीनी डाल दी है, तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा डाल लीजिएगा जितनी आप पसंद करते हैं। और ये देखिए आठ दस मिनट पकने के बाद में मैंने गैस को ऑफ कर दिया। ठंडी होने के बाद में ये गाढ़ी होती है, तो ठंडी होने के बाद में ये देखिए ये खीर गाढ़ी हो चुकी है। और अभी मैं इसको आपको दिखाती हूँ बिल्कुल पास से। ये देखिए एकदम खिला खिला sabudana लग रहा है। तो दोस्तों बहुत ही टेस्टी बनती है ये खीर, आप इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। और अगर इसे आप फ्रिज में रख करके खाएंगे ना तो मज़ा ही आ जाएगा। तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये साबूदाने की खीर की रेसिपी कैसी लगी। और हाँ, इसी तरह की आसान और टेस्टी रेसिपीज़ मेरे चैनल पर हैं, आप प्लीज़ उन सभी को देखिए, सभी बहुत पसंद आएंगे आपको। और सबसे लास्ट में अपनी मनपसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट डालिए, तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा बादाम और थोड़ी सी पिस्ता कतरन और डाल रही हूँ। और इसके बाद में मैं इसे फ्रिज में रख करके खाऊंगी। आपको खीर कैसे खाना पसंद है, ठंडी या गर्म, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ में। Thank you.